नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज का सेशन रहेगा साथियों 20 दिसंबर 2023 India Current Affairs का। इस सेशन में साथियों जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न बने हैं India Current Affairs के, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ ही उन प्रश्नों से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य आपसे आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, उनकी भी जानकारी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और अंत में साथियों अपने देखेंगे India GK के पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो पुराने एग्जाम में आए हुए होंगे। इसके बाद जो अपने कल करंट अफेयर्स पढ़ा था उसका भी Revision करेंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में साथियों पीडीएफ का लिंक होगा, वहां से आप आसानी से पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। सेशन पसंद आए तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। साथियों Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। 10 या 15 मिनट की एक Class होती है साथियों, इसमें आप करंट अफेयर्स में भी अपडेट हो जाते हैं और साथ ही जो India GK के महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। शुरुआत करेंगे साथियों सेशन की। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, आपसे पूछा है पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स में शीर्ष स्थान पर कौन सा राज्य रहा? तो आंसर रहेगा हरियाणा। कौन सा राज्य रहा? हरियाणा। आपसे पूछा है पहले खेलो इंडिया जो पैरा गेम्स है उसके अंदर शीर्ष स्थान पर कौन रहा? तो हरियाणा रहा। तो अपने बात करें साथियों, पहला जो खेलो इंडिया पैरा गेम्स है इसका आयोजन कब से कब हुआ? तो इसका आयोजन हुआ था साथियों 10 दिसंबर से लेकर 17 दिसंबर तक। ये अपने को पता होना चाहिए कब से कब हुआ था। 10 दिसंबर से लेकर 17 दिसंबर तक हुआ था। इसका जो शुभंकर था वो क्या था? उज्ज्वला था। क्या था? उज्ज्वला। ये भी अपने को पता होना चाहिए। क्या था? उज्ज्वला था। ये हुए कहाँ? तो आंसर होगा नई दिल्ली के अंदर ये हुए थे। कहाँ पर हुए थे? नई दिल्ली के अंदर हुए थे। 10 दिसंबर से लेकर 17 दिसंबर तक इनका शुभंकर है जो उज्ज्वला था उसका शुभारंभ किया था केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग जी ठाकुर ने। अब इसमें जो पहले खेलो इंडिया गेम्स थे उसमें शीर्ष स्थान किसको मिला? तो हरियाणा को मिला। हरियाणा ने कुल कितने साथियों? 105 पदक हरियाणा ने अपने नाम किए। कितने पदक अपने नाम किए? तो आपका आंसर होना चाहिए 105 पद है जो 105 पदक अपने नाम किए थे। उसमें से 40 गोल्ड जीते हैं, उनचालीस रजत और 26 कांस्य पदक जीते हैं। यानी 105 पदकों में 40 तो क्या जीते हैं? स्वर्ण, उनचालीस रजत पदक जीते हैं और 26 है जो कांस्य पदक अपने नाम किए थे हरियाणा ने। अब अपने बात करें कि दूसरे स्थान पर कौन रहा? दूसरे स्थान पर साथियों रहा उत्तर प्रदेश। कौन रहा? दूसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश रहा। उत्तर प्रदेश ने बासठ पदक जीते थे जिसमें 25 स्वर्ण, 23 रजत और 14 कांस्य थे। और तीसरे स्थान पर रहा था तमिलनाडु। ज्यादा से ज्यादा प्रथम स्थान पर कौन रहा और उसने गोल्ड कितने जीते वो इंपॉर्टेंट है, तो हरियाणा रहा। उसने 40 स्वर्ण जीते। आयोजन कहाँ हुआ? 10 दिसंबर से लेकर 17 दिसंबर तक नई दिल्ली के अंदर आयोजन किया गया। इसका शुभंकर उज्ज्वला था। आगे बढ़ेंगे साथियों, एक जो साथियों अभी जो ईएमआरएस में जेएसए का एग्जाम हुआ था, उसके अंदर साथियों जीके के कुल 30 परसेंट आए थे और उसमें से जो अपना Current Affairs है उसके लगभग सभी क्वेश्चन मिले थे। इसके अलावा जो टॉप हज़ार India GK की सीरीज है Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर चल रही है, उसमें से लगभग क्वेश्चन मिले हैं। टोटल साथियों ये किसी स्टूडेंट का एसएमएस आया है, उसने बताया है कि सर 30 परसेंट आए थे, उसमें से आपके प्रतिदिन जीके के नोट्स में से 25 परसेंट मिले हैं। तो देखिए साथियों, जो महत्वपूर्ण कंटेंट मैं आपके साथ शेयर करता हूं, इसका ये रिजल्ट है कि उसमें से 30 में से 25 क्वेश्चन मिले हैं। Current Affairs के तो क्वेश्चन मिले ही मिले हैं। इसके अलावा जो India GK पूछा जाता है, मेरे द्वारा साथियों टॉप हज़ार India GK के क्वेश्चनों की सीरीज शुरू कर रखी है, उसमें लगातार आपको वीडियो मिलता है, उसमें से क्वेश्चन आए हैं। इसके अलावा हमारे जो टेलीग्राम चैनल है उस पर भी साथियों क्यूज शेयर की जाती है डेली, उसमें India GK होता है, राजस्थान जीके के क्वेश्चन होते हैं, साइंस के क्वेश्चन होते हैं, वहां पर भी आप जुड़िए। और इसका प्रूफ है कि इन्होंने बताया है कि सर 30 परसेंट थे, उसमें से 25 क्वेश्चन आपके प्रतिदिन जीके के नोट्स हैं उनमें से आए हैं, नहीं Current Affairs. इसके अलावा जो इंडिया के टॉप हज़ार क्वेश्चनों की सीरीज है उसमें से आए हैं। साथियों जो अपने Current Affairs की Class होती है 10 या 15 मिनट की होती है, इसमें जो मैं बेहतरीन जो महत्वपूर्ण कंटेंट होता है कम समय में वही मैं आपके साथ शेयर करता हूं। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में विजनरी, हाल ही के अंदर विजनरी लीडर आइकन अवार्ड 2023 से किसे दिया गया? आपसे पूछा है कि हाल ही के अंदर विजनरी लीडर आइकन अवार्ड 2023 किसे दिया गया? तो डॉक्टर श्रीनिवास नाइक धारावत को दिया गया। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसे दिया गया? डॉक्टर श्रीनिवास नाइक धारावत को दिया गया। कौन सा अवार्ड दिया गया है? विजनरी लीडर आइकन अवार्ड 2023 से दिया गया है। ये कौन है? ये real vision homes private limited के अध्यक्ष हैं। नई दिल्ली में एक सम्मान समारोह के अंदर इनको सम्मानित किया गया। आपसे पूछे कि हाल ही में विजनरी लीडर आइकन अवार्ड 2023 किसे दिया गया? तो आंसर होगा डॉक्टर श्रीनिवास नाइक धारावत को दिया गया। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के अनुसार खाद्य पदार्थों में मिलावट के मामले में कौन सा शहर है जो प्रथम स्थान पर है? राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के अनुसार खाद्य पदार्थों में यानी खाद्य पदार्थों में मिलावट के मामले में कौन सा शहर है जो प्रथम स्थान पर है? तो आंसर रहेगा हैदराबाद। कौन सा? हैदराबाद जो शहर है साथियों वह शीर्ष स्थान पर है। यानी अपराध राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो की एक रिपोर्ट आई है जिनसे ये पता चला है कि जो खाद्य पदार्थों में मिलावट किया जाता है उसके अंदर साथियों हैदराबाद शहर है वो सबसे शीर्ष स्थान पर है और सबसे ज्यादा जो इसके मामले हैं जो दर्ज हुए हैं। रिपोर्ट के अनुसार हैदराबाद में सबसे ज्यादा मामले जो दर्ज किए गए, यानी इसकी जो भी शिकायतें हैं सबसे ज्यादा हैदराबाद शहर से आई है, जिसके अंदर खाद्य पदार्थों के अंदर मिलावटें की जाती है।
आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है रक्षा मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय Pinaka multi barrel rocket launcher. आपसे पूछा है रक्षा मंत्रालय Pinaka multi barrel rocket launcher प्रणाली के लिए कितने रॉकेट खरीदने की घोषणा है जो की है रक्षा मंत्रालय ने? तो चौसठ सौ, कितने? चौसठ सौ रॉकेट खरीदने की घोषणा किसके द्वारा की गई है? हाल ही में रक्षा मंत्रालय के द्वारा की गई है। आपसे पूछा है रक्षा मंत्रालय ने, रक्षा मंत्रालय ने Pinaka multi barrel rocket launcher प्रणाली के लिए कितने रॉकेट है? चौसठ सौ रॉकेट खरीदने की घोषणा है जो की है, कितने? चौसठ सौ रॉकेट खरीदने की घोषणा की गई है। इसके लिए जो बजट है वो कितने का रहेगा? इसके लिए जो बजट है साथियों वो अट्ठाईस सौ करोड़ रुपए का रहेगा। आपसे पूछिए इसके लिए बजट कितना आएगा? अट्ठाईस सौ करोड़ रुपए का आएगा। ये पिनाका क्या है? एक मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर प्रणाली है। पिनाका क्या है? एक मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर प्रणाली है, ये अपने को पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन जो साथियों आपसे आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में पूछा जाएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। आपसे पूछा है कि हाल ही में भारतीय वायुसेना ने किस स्वदेशी एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम का सफल परीक्षण किया है? लिख लो इंपॉर्टेंट, क्या लिखना है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों आज के दिन का आपसे पूछा जाएगा। आपसे पूछा है कि हाल में भारतीय वायुसेना ने किस स्वदेशी एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम का सफल परीक्षण किया है? तो आंसर रहेगा समर का किया है। किसका किया है? समर का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, पूछा जाएगा आपसे किसका किया है? तो आंसर रहेगा समर का किया है। इसको भारत में ही विकसित किया गया है, यानी ये स्वदेशी है, ये भी अपने को पता होना चाहिए। इसको भारत के अंदर विकसित किया गया है, ये एक स्वदेशी सिस्टम है साथियों। इस परीक्षण को, और ये साथ में क्या है, जमीन से हवा में मार करने वाली है, जमीन से हवा में मार करने वाली है, ये भी अपने को पता होना चाहिए। यानी जमीन से हवा में मार करने वाला यह मिसाइल सिस्टम है। इस परीक्षण को एयरफोर्स स्टेशन के सूर्य लंका में किया गया, यानी एयरफोर्स का एक स्टेशन है सूर्य लंका, वहां पर इसका परीक्षण है जो सफल परीक्षण है किया गया। कहां पर है? सूर्य लंका के अंदर है इसका परीक्षण किया गया। और इसके ये जो परीक्षण किया था ये युद्ध अभ्यास जो अभ्यास है शक्ति है, युद्ध अभ्यास अस्त्र शक्ति साथियों, अस्त्र शक्ति जो अभ्यास है उसके अंदर इसका सफल परीक्षण किया गया था। अस्त्र शक्ति जो अभ्यास है उसके अंदर इसका सफल परीक्षण किया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनेगा कि हाल ही में भारतीय वायुसेना ने किस स्वदेशी एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम का सफल परीक्षण किया? तो समर का किया, और ये स्वदेशी है और जमीन से हवा में मार करने वाली है। इसका कहां पर किया गया? तो सूर्यलंका के अंदर किया गया। किस अभ्यास में किया गया? तो साथियों अस्त्र शक्ति अभ्यास 2023 के अंदर किया गया और इसका सफल परीक्षण हुआ है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
आपसे आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में शायद साथियों ये क्वेश्चन 100 परसेंट पूछे जाने की संभावना रहेगी। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में सरोवेद मंदिर का उद्घाटन है जो किसने किया? तो आंसर रहेगा सरोवेद मंदिर का उद्घाटन किसने किया? तो पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। किसके द्वारा किया गया? पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। कहां पर किया गया? तो उत्तर प्रदेश के अंदर। कहां पर है? उत्तर प्रदेश के वाराणसी में। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में इसका उद्घाटन है जो पीएम मोदी जी के द्वारा किया गया। इस मंदिर की विशेषता है कि साथियों ये काफी बड़ा है, इसके अंदर बीस हजार लोग एक साथ योग कर सकते हैं। बीस हजार लोग है जो एक साथ योग भी कर सकते हैं, ये भी अपने को पता होना चाहिए। एक साथ योग भी कर सकते हैं, ये भी अपने को पता होना चाहिए। उद्घाटन किसने किया? पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। इसकी प्रॉपर लोकेशन है चौबेपुरा इलाके में उमराह में बने सरोवेद मंदिर का उद्घाटन किया गया और इसके अंदर बीस हजार लोग एक साथ बैठकर योग कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में विश्व बैंक की प्रवासन और विकास रिपोर्ट है। हाल ही में विश्व बैंक की प्रवासन और विकास रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2023 में प्रवासियों से सर्वाधिक प्रेषण प्राप्त करने वाला देश कौन सा बना है? हाल ही में विश्व बैंक की रिपोर्ट आई है, किस पर आई है? प्रवासन और विकास रिपोर्ट आई है। उसके अनुसार प्रवासियों से सर्वाधिक प्रेषण प्राप्त करने वाला देश कौन सा है? तो अपना भारत है, क्योंकि साथियों भारत के ही सबसे ज्यादा प्रवासी हैं। कौन सा देश है? अपना भारत है, यानी भारत के ही लोग सबसे ज्यादा प्रवासी हैं, तो भारत को ही सबसे ज्यादा फायदा होगा। ये रिपोर्ट कौन जारी करता है? ये विश्व बैंक जारी करता है। ये थोड़ा याद रखिएगा, पूछा जा सकता है कि रिपोर्ट कौन जारी करता है, तो आंसर होगा विश्व बैंक यह रिपोर्ट जारी करता है। ये अपने को पता होना चाहिए। रिपोर्ट कौन जारी करता है? आंसर होगा विश्व बैंक यह रिपोर्ट जारी करता है। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, आठवां ब्रह्मपुत्र वैली फिल्म फेस्टिवल है कहां पर आयोजित हुआ? आपसे पूछा है आठवां ब्रह्मपुत्र वैली फिल्म फेस्टिवल कहां पर आयोजित हुआ? तो गुवाहाटी में आयोजित हुआ। कहां पर आयोजित हुआ था? गुवाहाटी में। कब से कब आयोजित हुआ? तो 14 से 18 दिसंबर, 14 से 18 दिसंबर को इसका आयोजन किया गया था। 14 से 18 दिसंबर तक इसका आयोजन किया गया था गुवाहाटी में। इसका उद्देश्य क्या है कि उत्तर पूर्वी में, उत्तरी पूर्वी जो भारत है उसमें फिल्म निर्माण को बढ़ाना इसका प्रमुख उद्देश्य है। इसका आयोजन 14 से 18 दिसंबर तक किया गया।
अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है साथियों, अंडर 19 एशिया कप 2023 से किसने जीता है? अंडर 19 एशिया कप 2023 से किस देश ने जीता है? तो आंसर रहेगा साथियों बांग्लादेश ने जीता है। किसने? बांग्लादेश ने हाल ही में साथियों किसको हराकर है फाइनल मुकाबले में यूएई को हराया है। किसको? यूएई को हराया है। आपसे पूछेगा कि हाल ही में under 19 cricket Asia cup under 19 cricket Asia cup 2023 है किसने जीता? तो आंसर होना चाहिए बांग्लादेश ने जीता। उपविजेता कौन रहा? यूएई इसका उपविजेता रहा साथियों। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, आपसे पूछा है देश में प्रथम बार कोविड 19 के नए सब वेरिएंट जे एन वन की पुष्टि कहां पर हुई है? तो आंसर होगा केरल के अंदर हुई है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। आपसे पूछा है देश में प्रथम बार कोविड 19 के नए सब वेरिएंट जे एन फ़र्स्ट की पुष्टि कहां पर हुई है? तो केरल के अंदर हुई है। केरल के तिरुवनंतपुरम में मिला है। यह ओमिक्रॉन का वंशज है, केरल, केरल के तिरुवनंतपुरम में मिला है और ये साथियों ओमिक्रॉन था उसका वंशज बताया जा रहा है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था साथियों, मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। India Current Affairs के जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न बनने थे साथियों वो अपने इस सेशन में देख लिए। अब अपने India GK के पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा है, rogue elephant harnessing the India's unruly democracy पुस्तक के लेखक कौन है? तो आंसर होगा साइमन डेनियर। कौन है? साइमन डेनियर इस पुस्तक के लेखक हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में सम्मिलित किए गए हैं? तो आंसर रहेगा भाग तीन के अंदर। किसके अंदर है? भाग तीन के अंदर है, इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा है मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में सम्मिलित किए गए हैं? तो आंसर रहेगा भाग तीन के अंदर शामिल हैं। अगला क्वेश्चन है कि संविधान में कुल कितने अनुच्छेद मौलिक अधिकारों से संबंधित हैं? आपसे पूछा है संविधान में कुल कितने कुल कितने अनुच्छेद मौलिक अधिकारों से संबंधित हैं? तो आंसर रहेगा तेईस। कितने? तो आंसर रहेगा तेईस, इसका सही आंसर है रहेगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि भारतीय संविधान द्वारा मौलिक अधिकार दिए गए हैं तो समस्त देशवासियों को दिए गए हैं, यानी जो मौलिक अधिकार हैं वो किसको दिए गए हैं? समस्त देशवासियों को दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में लोक नियोजन में अवसर की समता का अधिकार है? आपसे पूछा है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में लोक नियोजन में अवसर की समता का अधिकार है? तो आंसर रहेगा अनुच्छेद 16 में। किसमें आंसर रहेगा? अनुच्छेद 16 के अंदर है। ये इंपॉर्टेंट है साथियों, पूछा जा सकता है आपसे।
अब अपने साथियों देखेंगे जो अपने कल करंट अफेयर्स पढ़ा था उसका फटाफट से रिवीजन करेंगे। पहला क्वेश्चन था, विजय हजारे ट्रॉफी 2023-24 का खिताब किसने जीता? हरियाणा ने जीता। एशियाई विकास बैंक ने स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 को बढ़ावा देने के लिए कितने अमेरिकी डॉलर के ऋण देने की घोषणा की है? तो आंसर रहेगा 200 मिलियन डॉलर। हाल ही में किस देश की महिला क्रिकेट टीम ने रनों के लिहाज से सबसे बड़ी जीत दर्ज की थी? तो भारत ने की थी। एफआईएच पुरुष जूनियर विश्व कप 2023 किसने? जर्मनी ने जीता। दुनिया की सबसे बड़ी office building Surat diamond bourse का उद्घाटन किसने किया? तो आंसर रहेगा पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया। हाल ही में एसबीआई की रिपोर्ट के अनुसार भारत में कब तक महिला मतदाताओं की संख्या पुरुषों से ज्यादा हो जाएगी? तो दो हज़ार उनतीस में। हाल ही में भारतीय नौसेना के साथ जल विज्ञान समझौता किस देश ने रद्द किया? तो आंसर रहेगा मालदीव के द्वारा रद्द कर दिया गया। हाल ही में लॉन्च की गई भारत की सबसे तेज सोलर इलेक्ट्रॉनिक नाव का नाम बेराकुंडा। हाल ही में किसने आईटीएफ विश्व चैंपियन पुरस्कार 2023 जीता? तो नोवाक जोकोविच व आर्यना सबालेंका ने जीता है। हाल ही में रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री का नयो होम पुरस्कार किसे मिला? तो प्रोफेसर सविता लाडेज को मिला। तो साथियों, इस सेशन में मैंने आपके साथ जो महत्वपूर्ण प्रश्न बन रहे थे India Current Affairs के वो भी शेयर किए और इसके अलावा India GK की जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे वो देख लिए और जो कल अपने करंट अफेयर्स पढ़ा था उसका भी रिवीजन कर लिया। सेशन आपको पसंद आया है तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। अपने दोस्तों में इसे जरूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद साथियों।